लें जनाब, इस लेक्चर के अंदर आपको एक फंक्शन के साथ मैं तारुफ करवाने वाला हूँ जिसका नाम है Call Back Function. ज़रूरी तो नहीं है कि अगर आपने हज़ार epochs चलाए हैं तो सारे के सारे epochs चला के आपकी एक्यूरेसी जो है वो बहुत अच्छी हो जाएगी, यानी कि ट्रेनिंग टाइम ही इतना दे दो कि सारा का सारा कुछ बेहतर हो जाए। और these kind of things lead to overfitting और underfitting problem based on the data set. अब होता क्या है कि आप एक फंक्शन यूज़ करते हैं जिसमें आप बताते हैं कि भाई जब एक्यूरेसी पाँच या दस epochs के दौरान नहीं बढ़ती वहीं पे रुक जाओ, वहीं पे ट्रेनिंग रोक दो। यानी कि बीस epochs के बाद मेरी एक्यूरेसी ज़्यादा नहीं बढ़ रही या मेरा लॉस डिक्रीज़ नहीं हो रहा, तो मैं क्या करूँगा, कहूँगा कि पाँच epochs और देख लो, चलो दस और देख लो, उसके बाद आप रोक दो। इसको बोलते हैं Call Back Function और ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है whenever you are dealing with आपके neural networks and deep learning networks, M L P यानी कि मल्टी लेयर परसेप्ट्रॉन्स। तो अभी स्क्रीन पे आपको मैं समझाता हूँ कि ये कैसे काम करता है। हमने यहाँ पे पिछले लेक्चर के अंदर देखा कि हमने अपना मॉडल ट्रेन किया बीस epochs के ऊपर ऊपर हमारे पास जो एक्यूरेसी थी, लॉस था, सॉरी क्योंकि ये रिग्रेशन प्रॉब्लम थी, तो लॉस हमारे पास यहाँ से उठा ग्यारह से, और यहाँ पे ट्रेनिंग और वैलिडेशन इन दोनों का लॉस उठा, और बीस एक ऐसा ईपॉक था जिसके बाद हमारा लॉस बहुत ज़्यादा डिक्रीज़ नहीं किया। पच्चीस कर लो या तीस कर लो, लेकिन हमें तीस से ऑनवर्ड सौ तक जाने की ज़रूरत ही ना पड़े, ऐसा कोई फंक्शन हम बना देते हैं और early stopping हम कर देते हैं फॉर epochs अपनी शराइत के मुताबिक। और वो शराइत क्या कहती हैं, यहाँ पे आपके सामने हाजिर है। मैं यहाँ पे इसको एक हेडलिंग हेडिंग दे देता हूँ, हेडलिंग कह रहा हूँ, यहाँ पे मैं कह देता हूँ early stopping ऑफ epochs. तो यहाँ पे हम early stopping ऑफ epochs करेंगे, जिससे हमें पता चलेगा कि किस तरीके से हमारी जो मॉडल है वो पूरे का पूरा ट्रेन भी हो जाएगा और एक अच्छा ट्रेन भी हो जाएगा और रिसोर्सेज भी कम यूज़ करेगा। सो, सबसे पहली चीज़ यह है कि आपने ये वाली लाइब्रेरी को, ये वाले फंक्शन को बुलाना है from tensorflow dot keras dot call back और इंपोर्ट करना है आपने early stopping. इसका मतलब ही early stopping यही है कि आपने इसको यूज़ करना है टू स्टॉप the epochs. कैसे करना है, आपने मॉडल अपना बना लिया जो हमने पहले बनाया, मैं सेम वही यूज़ कर रहा हूँ, there is no change. Compile कर लिया मॉडल को, Adam optimizer mean squared error भी यहाँ पे आ गई, and I can also put my metric there, but इस दफ़ा मैं नहीं करने वाला, जस्ट टू शो you कि ये कैसे काम करता है। फिर मैंने क्या किया, early stopping को डिफाइन कर दिया इन एन ऑब्जेक्ट, ठीक है, Call Back Function के लिए। सो मैं यहाँ पे early stopping का बता रहा हूँ और पेशेंस का बता रहा हूँ कि जब एक्यूरेसी या लॉस डिक्रीज़ या इंक्रीज़ ना करे और पाँच epochs गुजर जाएँ, सिर्फ वो वाला पेशेंस रखो, बाद में आप चेंज कर दो। तो यहाँ पे फाइव epochs का मैंने बताया, दस भी रख सकता हूँ, बीस भी, it's up to me. तो मैं पाँच रख रहा हूँ, मेरा पेशेंस जो है वो पाँच epochs तक ठीक है, उसके बाद अगर चेंज आई तो वो फिर नहीं मैं कंसिडर करूँगा। फिर मैंने क्या किया, वही चीज़ हिस्ट्री के ऑब्जेक्ट के अंदर मॉडल के ट्रेनिंग डेटा रख लिया और यहाँ पे लॉस को रख दिया। अब इसी चीज़ को हम प्लॉट भी करते हैं, सेम वही कोड है, हिस्ट्री में से लॉस को हम निकाल लेते हैं हिस्ट्री के ऑब्जेक्ट में से और वैलिडेशन लॉस को भी, and then we will see कि असल में कहाँ पे जाके ये रुक रहा है सब कुछ। मैं इसको रन करता हूँ, और रन करते करते आप देखेंगे कि आपके पास यहाँ पे 36 epochs चले। यहाँ से भी आपको डेटा पता चल जाएगा अगर आप प्लॉट ना करें कि 36 ईपॉक ऐसे epochs हैं कि 5 यानी कि 31 तक आपका लॉस डिक्रीज़ किए, ठीक है, लेकिन ऊपर हमने 5 का पेशेंस रखा था, इस वजह से 36 चल पड़े। तो 31 के बाद 36 तक कोई चेंज नहीं है, इसका मतलब 5 epochs में कोई चेंज नहीं है। वी कैन से कि इसके बाद चेंज होनी ही नहीं है एक्यूरेसी या आपके लॉस फंक्शन के अंदर। इट डिपेंड्स कि आपकी रिग्रेशन या क्लासिफिकेशन की प्रॉब्लम है, तो आप उसकी बेस पे देख सकते हैं। अगर मैं दोबारा से आपको समझाऊं तो यहाँ पे चेक करें, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ पेशेंस 10 का। तो अगर मैं 10 का पेशेंस रखूँ, मैं इसको रन करता हूँ, यू कैन सी कि इस दफ़ा हमारे epochs जो चले हैं वो हैं उनतालीस, ठीक है। यहाँ पे चेक करें, क्यों? क्योंकि 10 epochs में कोई खासी चेंज नहीं आई। 10 epochs में as compare to the previous epochs कोई इतनी खासी चेंज नहीं आई, तो इसी वजह से 10 के बाद ये रुक गया। यानी कि इसका मतलब ये हुआ कि 29 तक ठीक था, फिर उसके बाद कोई चेंज नहीं आई, स्टैटिक रहा। So you can actually see that here as well. और ये जो चेंज है बेसिकली आप ऑब्वियसली ये तो सोलहवां ईपॉक है, जब आप 38 देखेंगे उनतालीस देखेंगे, you can not see a lot a huge change here. और बेसिकली वो चेंज क्या होती है, वो पिछलों का एवरेज की बेस पे आप चेंज को देखते हैं कि क्या इससे कोई डिफरेंस आ रहा है या नहीं, और ये स्टैटिस्टिकली डिफरेंट मेथड्स को यूज़ करके आप ये चेंज देखते हैं, ठीक है। इसको बोलते हैं जनाब कॉल बैक फंक्शन। और अगर आपका पेशेंस 10 है, 20 है, 30 है, it's up, it's up to you, तो उसकी बेस पे आप रख सकते हैं इसको। एक और चीज़ आपको बता दूं कि वैलिडेशन डेटा सेट आप यहाँ पे देखते हैं। वैलिडेशन डेटा मैंने क्या बताया कि जनाबे वाला मेरा validation data X test and Y test है, ठीक है। और यहाँ पे मैंने कॉल बैक फंक्शन भी बताया early stopping को। तो ये दो चीज़ें मैंने इसी वजह से बताई हैं कि वैलिडेशन और जो आपका टेस्टिंग ट्रेनिंग डेटा और वैलिडेशन डेटा दोनों की बेस पे ये काम करे। तो अगर मैं इसको वर्बोस के बाद यहाँ पे एंटर करूँ, now you can have a look कि हिस्ट्री के ऑब्जेक्ट के अंदर ही आप वैलिडेशन डेटा सेट भी दे सकते हैं और साथ ही आप कॉल बैक फंक्शन को जो आपने ड्राइव किया हुआ है ऑलरेडी here, ये ऑब्जेक्ट पूरे का पूरा इसके अंदर लिख देते हैं। So that's how it works. और इसके थ्रू आप अपनी मर्जी से पेशेंस बता के कॉल बैक फंक्शन को यूज़ कर लेंगे। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया? ओके, सो ये कॉल बैक फंक्शन जो है बहुत ज़्यादा ज़रूरी है and it helps you a lot, क्योंकि मैंने कॉल बैक फंक्शन में 10 यहाँ पे ऐड कर दिया था, मैं बल्कि इसको 5 ही रहने देता हूँ अभी के लिए, और ऊपर वाली सारे चीज़ों को दोबारा से रन करते हैं। आई नो कि मैंने ऑलरेडी इसको ट्रेनिंग पे लगाया हुआ था, जिसकी वजह से मेरे पास ये डेटा सेट है। Just give me one second, then we will see कि ये कैसे काम करता है।
ये ऊपर वाला डेटा सेट जो है वो सारे के सारा ट्रेन हो रहा है and here you can see कि आपको ये वाला मॉडल यहाँ पे रन हो गया। And now we can have a look, ये epochs चल रहे हैं क्योंकि सौ सौ epochs चल रहे हैं, it takes a lot of time, सत्रह से अठारह सेकंड एक रनिंग पे लगते हैं। And then using matplotlib you can plot the data. So this is how you can use call back function. यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा। मैं ये नोटबुक्स जो हैं दोबारा से सेव करके आ, इसको अपलोड कर रहा हूँ Call Back Function के कमिट के साथ, ताकि ये आपके पास आ जाए। ठीक है जी, यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा कि न्यूरल नेटवर्क बनाया कैसे जाता है, उसको किस तरीके से हम प्रिंट करते हैं अपने न्यूरल नेटवर्क की लॉस को, एक्यूरेसी को on each epoch, and how we can monitor that. अब इंशाल्लाह आने वाले लेक्चर्स के अंदर we will see a lot of other things जिसमें हम न्यूरल नेटवर्क को और भी डिफरेंट तरीके से मल्टीपल हिडन लेयर्स लगा के देखेंगे। And then we will see some supervised learning problem जिसमें क्लासिफिकेशन भी होगी और रिग्रेशन भी होगी, और इसको हम कंपेयर करके डिफरेंट मॉडल्स के साथ भी देखेंगे कि क्या न्यूरल नेटवर्क परफॉर्म्स बेटर और या हमारे पास रैंडम फॉरेस्ट अच्छा परफॉर्म करता है। वही चीज़ जैसे मैंने आपको पहले बताया था, न्यूरल नेटवर्क ही अच्छा परफॉर्म नहीं करता, it depends on the data set के डेटा कितना है और उस डेटा को आप कैसे यूज़ कर रहे हैं। And then you can have a look कि न्यूरल नेटवर्क बेटर परफॉर्म कर रहा है या आपके डिफरेंट अदर एल्गोरिथम्स। यहाँ तक के लिए इतना ही। लाइक कर दें प्लीज़, कर दें, शेयर कर दें, वो भी प्लीज़ कर दें, और सब्सक्राइब भी कर दें if you haven't done this before. और इंशाल्लाह कल को दोबारा मुलाकात होगी अगले लेक्चर के अंदर।